Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Boutique. Friends, आज की video में मैं आपको बताऊंगा कि blouse में डार्ट्स या फिर जो प्लेट्स लगाई जाती हैं उनका लगाने का जो सही तरीका है या जो परफेक्ट तरीका है जिससे कि blouse की फिटिंग एकदम अच्छी आएगी। blouse चाहे आपका किसी भी टाइप का क्यों ना हो, चाहे वो सिंपल blouse हो या बेल्ट वाला blouse हो, प्रिंसेस कट हो, कैसा भी blouse हो, हर blouse में एक अलग तरीका होता है डार्ट्स लगाने का। लेकिन जो फ्रेंड्स blouse की जो मेन फिटिंग होती है वो डिपेंड करती है डार्ट्स पर। अगर आपने डार्ट सही लगा ली तो आपकी फिटिंग भी परफेक्ट आएगी। तो फ्रेंड्स, डार्ट कैसे लगाई जाती है इसको प्रैक्टिकली करने के लिए मैं आपको बताऊंगा मेजरमेंट लेके कि किस हिसाब से, किस हिसाब से आपको मेजरमेंट लेना है और उसके बाद फिर आपको डार्ट्स कैसे लगानी है। तो फ्रेंड्स, प्रैक्टिकली करने के लिए मैं आपको पहले दिखाता हूँ इसका मेजरमेंट लेकर। तो फ्रेंड्स, ये मेरी वाइफ है और इनका मैं देखिए आपको मेजरमेंट लेके दिखाऊंगा। हमेशा जब भी आपने मेजरमेंट लेना है डार्ट्स के लिए तो ये देखिए, जब आप blouse का नाप लेते हो तो आपको डार्ट्स का मेजरमेंट अलग से लेना होता है। ये देखिए यहाँ पे आपको इंच टेप रखना है और आपको ये दिखाना है कि बस्ट साइज जो है बिल्कुल इसका जो मिडिल कहाँ पर आ रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो मिडिल आ रहा है बिल्कुल आ रहा है दस इंच पर। तो यानी कि जो डार्ट्स लगेगी वो दस इंच पर लगेगी और मेन जो डार्ट्स होती है केवल यही होती है। बाकी अगर आपने ये वाली डार्ट सही लगा दी तो बाकी की जो डार्ट्स होती हैं अपने आप परफेक्ट तरीके से वो लग जाती हैं। तो दोस्तों कैसे लगेगी ये डार्ट्स, आइए मैं दिखाता हूँ आपको blouse पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये मेरे पास जो है blouse है, blouse का फ्रंट वाला पार्ट है और इसमें हालांकि मैंने ये देखिए गला का निश, गले का जो निशान है वो तो मैं मार्किंग कर रखी है, लेकिन जो मेन चीज़ है मैंने आपको आज की video में बतानी है वो बतानी है कि आपको डार्ट्स या फिर प्लेट्स की मार्किंग कैसे करनी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ से जो मैंने डार्ट्स के लिए मेजरमेंट लिया था मेरी वाइफ का, वो लिया था मैंने दस इंच। आप देख सकते हो यहाँ से लेकर यहाँ तक दस इंच है, लेकिन हमें दस की जगह लेना है साढ़े दस इंच। साढ़े दस क्यों लेना है? क्योंकि जब हमें इसको सिलेंगे आधा इंच ऊपर मार्जिन में चला जाएगा और हमारी जो प्लेट्स का जो मार्जिन था, जो मैंने ऊपर से जो दूरी ली थी वो ली थी दस इंच। तो आपको दस इंच पे इस प्रकार से यहाँ पर एक निशान लगाना है। देखिए अब फ्रेंड्स ये तो दस इंच का मैंने निशान लगा लिया यहाँ से, लेकिन इधर से आपको दूरी कितनी रखनी है इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। इधर से आपको जो दूरी रखनी है फ्रेंड्स वो रखनी है आपको चार इंच। ये देखिए ये फिक्स चार इंच पे मैंने निशान लगाया है और इस निशान को आपने इस प्रकार से एक पॉइंट बना लेना है। अब इस पॉइंट के आधार पर फ्रेंड्स ये देखिए इसको सीधा बिल्कुल लेके जाएं आप, ये देखिए बिल्कुल सीधा निशान लग गया। एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ फ्रेंड्स, जो फ्रंट वाली जो डार्ट्स होती है, ये वाली हमारी, ये वाली जो डार्ट्स होती है ये हमेशा जो ये डलती है बड़ी, ये लगभग डेढ़ इंच की डार्ट डलती है। ये देखिए मैं आपको निशान लगा के दिखा देता हूँ। अब इसकी जो दूरी देखेंगे आप, ये देखिए ये टोटल डेढ़ इंच की डार्ट्स है। और इसके बाद फ्रेंड्स जो बाकी की जो डार्ट्स हैं उसमें जो हम मार्जिन लेते हैं वो लेते हैं सिर्फ आधा इंच। ये जो निशान आपको दिख रहा है ये वाला, ये निशान है नीचे से फोल्ड करने के लिए, यानी कि जो blouse की लंबाई है इस निशान के अकॉर्डिंग हम इसको फोल्ड करेंगे। अब ये जो निशान लगाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से जो दूरी लेनी है वो लेनी है आपको लगभग डेढ़ या पौने दो इंच। ये देखिए अब ये जो मैंने निशान लगाया है इस निशान के अकॉर्डिंग आपको एक प्लेट इधर लगानी है। ये देखिए किस प्रकार से ये जो मैंने निशान लगाया है इसको इस प्रकार से रखें और यहाँ से जो दूरी है आपको मैं इस तरह से नाप के दिखाता हूँ। ये जो दूरी आपको लेनी है दो इंच और इस निशान को इस प्रकार से मिला दें।
यानी कि एक प्लेट ये हो गई, एक प्लेट ये हो गई। अब यहाँ से दूरी ली थी मैंने दो इंच, सेम इसी तरह से फ्रेंड्स अब इस डार्ट के अकॉर्डिंग आपको दूरी लेनी है दो इंच। ये देखिए, ये दो इंच की दूरी ले ली मैंने। अब ये जो दो इंच की दूरी है फ्रेंड्स, इसको जाके मिलाना बिल्कुल आपको आर्म होल में। ये देखिए, तीन प्लेट लगा दिए मैंने। इस पर भी थोड़ा सा आगे इस प्रकार से डॉट बना देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। एक, दो, तीन, तीन प्लेट्स मैंने लगा दी हैं। अब रह गई फ्रेंड्स चौथी प्लेट। चौथी प्लेट के लिए बिल्कुल सिंपल फार्मूला है, दो इंच इधर से लिया मैंने, दो इंच इधर से और दो इंच आपको इधर से दूरी लेनी है। देखिए, ये दो इंच की दूरी मैंने इधर ले ली। अब फ्रेंड्स ये जो दो इंच की मैंने दूरी ली है, अब ये जो प्लेट है आपको इस प्रकार से लगानी है। देखें सीधी, ये मैंने एक सीधा निशान लगा दिया है। लेकिन फ्रेंड्स हर तरह के कस्टमर्स होते हैं, हर किसी का अपना एक टेस्ट होता है। ये वाली जो प्लेट होती है, ये प्लेट कुछ कस्टमर ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं हमें बिल्कुल सीधी प्लेट चाहिए, और कुछ कस्टमर ऐसे होते हैं जिन्हें ये प्लेट तिरछी चाहिए। देखिए, अगर आपको तिरछी प्लेट लगानी हो तो इसको आप सीधा ना करके इस प्रकार से नीचे की तरफ लगा दें। इससे क्या है कि ये जो प्लेट है तिरछी हो जाती है। अब फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने एक, दो, तीन और चार जो है मैंने मार्क लगा दिए हैं। अब इस मार्क के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर लगाने कट। ये देखिए, ये मैंने कट लगा दिया, एक कट मैंने इधर लगा दिया। सीधी प्लेट लगानी हो तो यहाँ पर कट लगाएं, अगर प्लेट आपको तिरछी लेनी है तो आप इसको इस इधर कट लगा सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स मैं इसमें लगाऊँ बिल्कुल सीधा, ये देखिए। अब नीचे ये देखिए इस प्रकार से मैं कट लगाऊंगा। ये जो है मैंने मार्क कर लिए हैं। अब आपको सेम इसी प्रकार से दूसरी तरफ भी मार्क करना है। उसके लिए बिल्कुल सिंपल फार्मूला, ये देखिए इसको इस प्रकार उठाया, अब दूसरा वाला पार्ट इसको ऊपर रख लिया मैंने इस प्रकार से। अब इसमें आपको जब एक बार आपने जो दिमाग लगा लिया, गणित लगा दिया है, दोबारा गणित लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस इसको इस प्रकार से इस प्रकार थप्पी मारें और इसके निशान आपको देख रहे होंगे हल्के हल्के इधर उभर कर आ गए। जब हल्के हल्के निशान आपको दिखने लग जाएँ तो आपको करना क्या है, इस प्रकार से इन निशानों के ऊपर थोड़ा डार्क कर लें, ये देखिए, और डार्क करने के बाद इनको थोड़ा सा चौक से निशान लगा लें। ये हल्के हल्के जो निशान दिख रहे हैं इनको डार्क कर लें। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो निशान है इनको मैंने डार्क कर लिया है। अब मुझे प्लेट लगाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि एक तरफ जो है मैंने निशान लगा लिए हैं। अब दूसरी तरफ मैं इसी अकॉर्डिंग ये निशान मैं लगाऊंगा। अब फ्रेंड्स जो मेन काम होता है वो होता है हमारी सामने वाली प्लेट का। ये देखिए बिल्कुल सिंपल ब्लाउज़ है और सामने वाली जो प्लेट है वो हमेशा आपको लेनी है डेढ़ इंच की। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो सामने वाला जो पार्ट है इसका ब्लाउज़ का, उसमें मैंने प्लेटों के निशान लगा लिए हैं जिसे हम डार्ट भी बोलते हैं। अब जब आप सामने निशान लगा लेते हो, इसके बाद आपको लगाना है बैक वाले पार्ट में मार्किंग कैसे करनी है। ये देखिए, ये इसका बैक वाला पार्ट है, नीचे निशान मैंने लगा रखा है, इतना ये फोल्ड होगा। यहाँ से जो दूरी लेनी है आपको वो लेनी है साढ़े दस इंच और इधर से दूरी लेनी थी चार इंच। इसको बिल्कुल सीधा लेके जाना है और यहाँ से आपको वही डेढ़ इंच का फार्मूला यूज़ करना है। ये देखिए, और यहाँ पर इस प्रकार से कट लगा लें।
और इसी प्रकार से इसको यूँ उठाएं, यहाँ पे आपका पॉइंट है, सीधा लेके जाएं और ये वाली जो प्लेट डलेगी आपकी, ये डलेगी डेढ़ इंच की। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये बैक में मैंने मार्किंग कर ली है और फ्रंट में भी मैंने मार्किंग कर ली है। अब मैं आपको बताऊंगा इसमें जो स्टिचिंग है वो कैसे करनी है। तो फ्रेंड्स डार्ट्स लगाने के लिए आप देख सकते हो ये एक पार्ट मैंने उठाया है आगे का। अब देखिए कैसे मैं डार्ट्स लगाऊंगा। सबसे पहले आपको जो डार्ट्स लगानी है वो लगानी है नीचे वाली। ये डार्ट्स लगाते समय फ्रेंड्स आपको जिस चीज़ का ध्यान रखना है, ये देखिए आपको इस प्रकार से उठाना है और आप इस चीज़ को ध्यान रखें कि ये जो निशान है यहाँ से लेकर यहाँ तक, जहाँ से हमारा नीचे से फोल्ड होगा, ये देखिए निशान फोल्डिंग वाला है, यहाँ तक जो आपको सिलाई लगानी है बिल्कुल सीधी लगानी है। उसके बाद आपको ये प्लेट जो डार्ट्स है यहाँ जो प्लेट है इसको कैसे लगाना है ये देखिए। और ये सिलाई सीधी इसलिए लगाई जाती है फ्रेंड्स क्योंकि बिल्कुल सीधा होगा तो फोल्ड करने में दिक्कत नहीं होगी। अगर आपको इसको यूँ ले जाओगे तिरछा तो यहाँ से क्या है कपड़ा आपका छोटा पड़ जाएगा तो बाद में दिक्कत आएगी। तो इसलिए ये जो सिलाई है थोड़ी सी आपको सीधी लगानी होती है, जैसे मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। देखिए यहाँ तक बिल्कुल सीधी है। अब देखिए इसको मैं इस प्रकार से घुमाऊँगा और ये डार्ट्स कैसे लगेगी। और इस प्रकार से फ्रेंड्स आप देख सकते हो जो एक डार्ट है वो मैंने लगा ली है। अब इसके बाद फ्रेंड्स ये देखिए जब इसको आप फोल्ड करोगे ना इस प्रकार से तो यहाँ से आपका कपड़ा बिल्कुल छोटा नहीं पड़ेगा और आराम से फोल्ड हो जाएगा। अब जो बाकी के जो डार्ट्स हैं ये देखिए इसको इस प्रकार उठाएं। अब यहाँ पर जो आपको मार्जिन लेना है वो लेना है सिर्फ आधा इंच का, ये देखिए। और ये जो पॉइंट है पॉइंट तक आपको सिलाई लेकर आना और इसको हल्का हल्का सा इधर से घुमाते हुए ये देखिए इस प्रकार से ख़त्म कर लेना है। दो डार्ट्स मैंने लगा ली हैं। अब लगाऊंगा मैं तीसरी वाली डार्ट्स जो कि हमारी आर्म होल वाली डार्ट्स है, इसमें भी आधा इंच का मार्जिन लेना है। तो फ्रेंड्स तीन डार्ट्स मैंने लगा ली है। अब जो चौथी डार्ट्स है ये देखिए इसमें मैंने दो निशान लगाए। आप चाहें तो इसको यूँ पकड़ के भी सिलाई लगा सकते हो, अगर आप चाहते हो सीधी लगाना तो सीधी भी लगा सकते हो। देखिए इसको बिल्कुल यूँ पकड़ना सीधा और यहाँ से आधा इंच का मार्जिन लेना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए चारों के चारों डार्ट्स हैं जो वो मैंने लगा ली है। मैं सीधा करके आपको उसका थोड़ा लुक दिखाता हूँ। आप देख सकते हो ये जो है हमारी इसकी इस प्रकार से जो कप वाली शेप है बन जाती है आराम से। और ये जो पॉइंट है हमारा बिल्कुल परफेक्ट आएगा और जो कप साइज़ होगा या जो ब्रश साइज़ होगा उसमें बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा। इस प्रकार से दूसरे वाले पार्ट में भी आपको डार्ट्स लगा लेनी है। और उसके बाद फ्रेंड्स ये जो गले की कटिंग करके अगर आप चाहें कोई भी गला बनाना चाहते हो, गोल गला बनाना चाहते हो गोल बना सकते हो, स्क्वायर बनाना चाहते हो स्क्वायर बना सकते हो। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से आपको जो दूसरा वाला पार्ट है उसमें भी डार्ट्स लगा लेनी है। और उसमें डार्ट लगाने के बाद फ्रेंड्स फिर आपको जो बैक वाला पोर्शन है ये देखिए बैक वाले पोर्शन में जब भी आपको डार्ट लगानी है इस चीज़ का ध्यान रखें, पहले इसको फोल्ड कर ले पीछे से। ये देखिए जैसे इसको मैं फोल्ड करके दिखाता हूँ आपको ना, हमने फोल्ड करना है। यहाँ पे पहले कच्ची सिलाई लगेगी। आप इसको बिना फोल्ड करे पहले डार्ट्स भी लगा सकते हो, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
फ्रेंड्स, पीछे से फोल्ड करने के बाद अब इसमें जो हमने डार्ट्स लगानी है, देखिए इसको यूँ पकड़ा और यहाँ से सीधी आपको इस प्रकार से सिलाई लगा देनी है, क्योंकि नीचे से ऑलरेडी हमने फोल्ड करी। जहाँ तक भी आपका मार्क है। पीछे वाले पार्ट में हमेशा फ्रेंड्स केवल दो ही डार्ट्स डलती हैं। ये देखिए, एक मैंने डाल ली है और दूसरी वाली ये डालनी है और ये डेढ़ डेढ़ इंच की आपकी डार्ट्स डलती हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, पीछे वाले पार्ट में मैंने डार्ट्स डाल ली हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की छोटी सी video जिसमें मैंने आपको बताया कि ब्लाउज़ में अगर आपको परफेक्ट फिटिंग चाहिए तो आपको जो डार्ट्स है वो कैसे लगानी है। और मैं आशा करता हूँ फ्रेंड्स, जो मैंने video बनाई है आपको काफ़ी हद तक पसंद आई होगी। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.